नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल जॉब सड्डा में जहां आपको मिलता है जॉब नोटिपिकेशन, फॉर्म फिलिंग और आंसर की से रिलेटेड सारे इंफरमेशन आज का यह वीडियो बंबे हाई कोड ने विभिन पदों पर कॉंट्रेक्ट बेसिस में भरती के लिए नोटिपिकेशन निकाला है उसके बारे में है आज के इस वीडियो में मैं आपको इस एक्जाम से रिलेटेड वेकेंसी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, फीस, सैलेरी, इंपोर्टेंट डेट्स और एक्जाम पैटेंस से रिलेटेड सारे डीटेल्स बताऊंगा आगे हम वेकेंसी की बात करें तो विभिन पदों के लिए यह 165 है जिसमें सीनियर सिस्टम आफिसर का 38 पोस्ट और सिस्टम आफिसर का 127 पोस्ट है अगर आपको की डीटेल मैट्रिक्स देखनी है तो आप ओपिशेल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है आगे हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो सीनियर सिस्टम आफिसर पोस्ट के लिए आ इलेक्रोनिक्स में या आपने MCA किया हुआ हो या कोई इक्वेलेंट क्वालिफिकेशन और पांस साल का बार के एक्स्पिरेंस हो और नेट्वर्क सर्टिफिकेशन भी हो आपके पास या फिर आपके पास Microsoft Certified System Engineer या Red Hat Certified Engineer का Additional Certificate हो सिस्टम आफिसर पोस्ट के लिए आपके पास BEB Tag Degree हो CS, IT या Electronics में या कोई इक्वेलेंट क्वालिफिकेशन और एक साल का बार के एक्स्पिरेंस हो या फिर आपके पास BEB Tag Degree हो CS, IT या Electronics में या MCA किया हुआ हो आपने या कोई इक्वेलेंट क्वालिफिकेशन और एक सा इंजिनियर का एडिशनल सर्टिपिकेट हो आगे हम एज लिमिट की बात करें तो यह एक अक्टूबर 2019 को काउंट होगी और आपकी उम्र 40 साल से जादा नहीं होनी चाहिए एज रिलेक्सेशन की डिटेल जानने के लिए आप ओफिशल नोटिपिकेशन भी चेक कर सकते हैं जिसकी डाउनलोड लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है आगे हम फिश की बात करें तो इसकी कोई डिटेल ओफिशल नोटिपिकेशन में में नहीं है most probably यहाँ पर एपलाई करने के लिए कोई फिश नहीं है आगे हम सेलेरी की बात करें तो सीनियर सिस्टम अफिसर का वेतन 46,000 रुपए पर मन्थ है और सिस्टम अफिसर का वेतन 40,000 रुपए पर मन्थ है आगे हम important date की बात करें तो अनलाइन एपलाई कर सकते हैं आप 5 अक्टूबर 2019 से 21 अक्टूबर 2019 के बीच फीस पेमेंट होगा अगर कोई है तो 5 अक्टूबर 2019 से 21 अक्टूबर 2019 के बीच eligible candidate का list website पे publish करने का date अभी declare नहीं हुआ है और interview का भी date अभी declare नहीं किया गया है आगे हम selection process की बात करें तो candidate का selection educational qualification, experience और interview के basis पे होगा candidate जिनकी result grade में है उनको अपना result percent में convert कराना होगा अपने university से आपका appointment 12 मंत का होगा contract basis पे जो की performance के basis पे बढ़ाया जा सकता है तो दोस्तों आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपका इस exam से related कोई सवाल या सुजा होए तो आप comment box के माध्यम से हमसे संपाग कर सकते हैं ऐसे ही exam से related notification सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे channel job sadda को subscribe भी कर सकते हैं और साथ ही साथ bell icon को भी दबाना न भूलें धन्यवाद और से लिए कोई सबस्वाद